Join our Telegram channel for free winning teams, free giveaways, exciting offers and last moment updates. Telegram channel joining link is in description box.
नमस्कार दोस्तों, तो कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ अच्छे होंगे। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु और मुंबई इंडियंस के बीच में होने वाले आईपीएल के इस मैच के बारे में। अब दोस्तों ये जो है आज का सेकंड मैच आईपीएल का, और सही बताऊँ ना तो मेरा मन नहीं था ये वीडियो बनाने का, क्योंकि मेरी जो हालत है ना वो बहुत ज़्यादा ख़राब हो रखी है। अ, मतलब, अ, बहुत दिन हो गए मेरे को ठीक से सोए हुए, तो सर घूम रहा है मेरा, और मेरे को अब ऐसा है कि यार सुला दो मेरे को। लेकिन बात कुछ ऐसी है कि इस वीडियो को बनाना ज़रूरी हो गया था, क्योंकि ये वाला जो मैच है वो काफ़ी बड़ा है। रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु एक बड़ी टीम है, मुंबई इंडियंस एक बहुत बड़ी टीम है, तो ये वाला मैच कवर करना एक तरीके से काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी हो गया था। इसलिए मैंने ये वीडियो इसलिए बनाया ताकि आपको सारे स्टेट्स और सारे एनालिसिस एक बार के लिए बता दूँ। उसके बाद कवर तो हम अपने, अ, टेलीग्राम चैनल पर कर ही लेंगे। हाँ दोस्तों, मैं आपको एक बात बता दूँ, जिसने भी अभी तक हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया हो वो बहुत कुछ मिस कर रहा है, क्योंकि, अ, जो फाइनल टीम होती है ना टॉस के बाद, वो आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर ही प्रोवाइड करवाई जाती है। तो जिसने भी ज्वाइन नहीं किया हो वो ज्वाइन कर लेना। अ, जो ज्वाइनिंग लिंक है दोस्तों वो मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स में दे दूंगा। एकदम फ्री है ज्वाइनिंग, और दो ढाई साल से चल रहे हैं टेलीग्राम चैनल अपना, कोई दिक्कत नहीं है। अपने यूट्यूब चैनल से भी साढ़े तीन लाख लोग जुड़े हुए हैं, तो मतलब ए-, एक परसेंट भी आपको दिक्कत नहीं आएगी। साथ ही साथ आपके साथ कभी, अ, वो नहीं वाला सीन होगा। कई लोग बोलते हैं ना कि मेरे को पैसे तो मैं टीम दूंगा, ऐसा वाला सीन हमने कभी नहीं तो किया है, नहीं करेंगे। इसलिए बोल रहा हूँ जिसने भी ज्वाइन नहीं किया वो टेलीग्राम चैनल, वो फटाफट से टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लेना। लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स में मिल जाएगी। उसके अलावा दोस्तों जो दूसरा काम आपको करना है जिसमें आपका बहुत ज़्यादा फायदा है, मतलब सही बता रहा हूँ लिटरली काफ़ी ज़्यादा फायदा आपका होने वाला है, वो ये है कि यार आपको ना हमारे चैनल को करना है सब्सक्राइब। क्यों करना है? क्योंकि यार देखो आज के इस मैच में आपको प्रॉफिट हो जाएगा मान लो, लेकिन आगे भी अभी डेढ़ महीने का आईपीएल बाकी है, उनमें क्या करोगे? हर एक मैच को हम अपने यूट्यूब चैनल पर और टेलीग्राम चैनल पर दोनों जगह कवर करते हैं, और अगर दोनों जगह आप एक्टिव रहे, दोनों जगह मैंने जो जो अपडेट डाली उन सबको आपने देख लिया, तो आपकी हर एक मैच में बहुत अच्छी खासी विनिंग हो सकती है, इसकी गारंटी मैं देता हूँ। इसीलिए फ्री का है सब्सक्रिप्शन, कोई दिक्कत नहीं है। साढ़े तीन लाख से भी ज़्यादा लोग जुड़ चुके हैं यार, जब उन्होंने भरोसा किया तो आप भी करो। फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब करो और बेल आइकन ऑन कर लेना। दोस्तों बात करते हैं देखो हम इस मैच के बारे में, तो अठारहवां मैच है, ये वाला मैच इवनिंग में खेला जाएगा और ये पुणे के अंदर खेला जाएगा एमसीए स्टेडियम में, ठीक है। बात करते हैं दोस्तों थोड़ी अच्छे से, तो, अ, सबसे पहले पिच और वेदर के अगर बारे में हम बात करें तो मौसम तो जो है साफ रहने वाला है, ऐसी कोई दिक्कत नहीं है। अब ये जो पिच है ना यार एमसीए का, वो थोड़ा ट्रिकी पिच है, थोड़ा सा ध्यान देना। ट्रिकी पिच क्यों है उसके बारे में हम बात करेंगे। सबसे पहले तो यहाँ पर, अ, पहली बात तो बैट्समैन को सपोर्ट मिलता है, दूसरी बात बॉलर्स में पेसर्स को सपोर्ट मिलता है, स्पिनर्स को यहाँ पर थोड़ा सपोर्ट कम मिलता है, ठीक है। आगे बात करते हैं देखो, अ, यहाँ पर थोड़ी डिटेल में बात करते हैं इस वेन्यू के बारे में। तो यार ये वाला जो वेन्यू है वो इस सीजन में तीन मैच होस्ट कर चुका है। जो पहला मैच था उसमें दो सौ प्लस का स्कोर किया था, जो दूसरा और तीसरा मैच था उसमें वन सिक्सटी, वन सेवेंटी के समथिंग स्कोर रहा था। तो वही बात है यार कि यहाँ पर हाई स्कोरिंग मैच देखने को मिल सकता है, कोई बड़ी बात नहीं है। अगर टीम के जो प्लेयर्स हैं वो थोड़ा संभाल के खेलें तो वन एट्टी, वन नाइंटी यहाँ पर स्कोर जा सकता है, मतलब कि बैट्समैन को अच्छा खासा सपोर्ट यहाँ पर मिल जाता है। दूसरी बात दोस्तों, ये वाला जो मैच है ना ये तो नाइट गेम है, मतलब अभी जो चेन्नई और सनराइजर्स का चल रहा है मैच वो तो दोपहर वाला गेम था, इसलिए मैंने आपको उसके वीडियो में बोला था कि भाई ड्यू का कोई भी सीन रही, न-, नहीं रहेगा। लेकिन ये वाला मैच तो जो है वो नाइट गेम है, ऊपर से महाराष्ट्र के अंदर मैच है, इसका मतलब है कि ड्यू आएगी और वन हंड्रेड परसेंट ड्यू आएगी, ठीक है। और यार ड्यू जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले इस मैच में कर सकती है, तो जो भी टीम टॉस जीते वो पहले बॉलिंग करना चाहिए। हालांकि दोस्तों मैं आपको एक चीज़ बता दूं, यहाँ का जो पिच है वो expected to slow, slow down, मतलब कि हो सकता है कि जैसे जैसे गेम आगे बढ़े वैसे वैसे जो पिच है वो स्लो हो जाए। अब यार इसकी जानकारी अपने पास कंफर्म नहीं है। देखो मैं आपको बता दूं, अपने पास कंफर्म जो Pitch Report है ना वो आती है टॉस के टाइम पे, ठीक है।
जो एक्सपर्ट्स होते हैं वो पिच देखते हैं, हम भी देखते हैं टीवी पे, तो हमें पता लगता है कि जो पिच है वो किस टाइप की है, उसके हिसाब से हम अपना आइडिया लगाते हैं। अब अगर थोड़ी बहुत ग्रास हुई तो पेसर्स को सपोर्ट मिलेगा, बैट्समैन की बैट पे अच्छी आएगी, ठीक है। अगर डेड पिच हुई तो फिर वही बात है कि धीरे धीरे और ज़्यादा स्लो हो जाएगी, तो उस चीज़ का अपने पास न्यूज़ आने दो। टॉस के टाइम पे final pitch report final team के साथ मैं आपको अपने टेलीग्राम चैनल पर शेयर कर दूंगा, ठीक है। टेलीग्राम चैनल मैंने आपको बता दिया, ज्वाइन करना आपका जरूरी है, लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स में मिल जाएगी। दोस्तों यहाँ पर जो तीन मैच खेले गए हैं उनमें से दो मैच उस टीम ने विन किए हैं जिसने पहले बैटिंग की है। तो ये बात ध्यान रखना कि जो भी टीम टॉस जीते वो पहले बैटिंग भी चुन सकती है, लेकिन मेरे को उसके चांस कम लग रहे हैं क्योंकि उससे ज़्यादा जो है इंपॉर्टेंट रोल यहाँ पर ड्यू का प्ले होने वाला है। दोस्तों इस मैच का एवरेज स्कोर जो है वन सेवेंटी वन एटी के समथिंग रह सकता है और जो भी टीम टॉस जीतेगी वो पहले बॉलिंग करना चाहिए, ये मैंने आपको बता दिया है। अच्छा दोस्तों यार आपने हमारा जो है इतना वीडियो देख लिया है, मतलब डेफिनेटली आपको वीडियो पसंद आ रहा है और यार आपके लिए ऐसी हालत में भी मैं वीडियो लेकर आ रहा हूँ तो डेफिनेटली आप एक लाइक तो कर ही सकते हो, दो सेकंड भी नहीं लगेंगे आपको लाइक करने में, फटाफट से आपको वीडियो को लाइक करना है। इस वीडियो पर लाइक टारगेट आपके लिए वो ही फाइव थाउजेंड लाइक्स का मैंने रखा हुआ है, ठीक है। तो जिस भी भाई ने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया हो वीडियो को लाइक जरूर कर देना। बात करते हैं दोस्तों इन दोनों टीम्स के हेड टू हेड रिकॉर्ड और रिसेंट परफॉर्मेंस के बारे में। तो जो आरसीबी की रिसेंट परफॉर्मेंस है वो तो काफ़ी शानदार है क्योंकि इन्होंने तीन मैच इस सीजन में खेले हैं, दो मैच जीत लिए हैं, एक मैच हार गई है और अभी पॉइंट टेबल में पांचवी पोजीशन पर बैठे हैं। वहीं अगर दोस्तों मैं बात करूं मुंबई की, तो मुंबई की हालत खराब है क्योंकि इन्होंने जो तीन मैच खेले हैं तीनों के तीनों मैच हार गए हैं और ये जो है तीनों की तीनों लूज स्ट्रीक पे और पॉइंट टेबल में नाइन्थ पोजीशन पर बैठे हैं। अगर दोस्तों मुंबई को अब अपनी जो ट्रॉफी है वो प्यारी है, अगर कंटिन्यू रखना है तो फिर वही बात है कि इन्हें जीतना स्टार्ट करना पड़ेगा। और दोस्तों मेरे को ना आईपीएल का एक सीजन याद आ रहा है लगभग छः सात साल पहले का, जिसमें भी मुंबई का सेम हालत हुआ था कि स्टार्टिंग के जो तीन मैच थे वो मुंबई हार गई थी, लेकिन उसके बाद जीतती गई जीतती गई जीतती गई और लास्ट में ले जाके ट्रॉफी भी जीत गई थी। तो ऐसा भी हो रखा है मुंबई के साथ। तो मतलब ऐसा है कि अभी तक नहीं तो सनराइजर्स हैदराबाद आउट है, नहीं चेन्नई सुपर किंग्स आउट है, नहीं मुंबई इंडियंस आउट है, ठीक है। अभी भी इन तीनों के जीतने के चांसेज बहुत अच्छे खासे हैं। दोस्तों हेड टू हेड रिकॉर्ड की बात करूँ तो इस सीजन में कभी खेला नहीं गया, पिछले सीजन में दो मैच खेले गए थे, दोनों आरसीबी ने जीते हैं। मुंबई इंडियंस ने पिछले मैच में पिछले सीजन में एक भी मैच नहीं जीता था। अब दोस्तों मैं आपको बता दूं पिछले सीजन से लेके दो हज़ार इक्कीस का सीजन और दो हज़ार बाईस का सीजन, इसमें आरसीबी जो है ना वो काफ़ी ज़्यादा इंप्रूव हुई है, सही बता रहा हूँ, काफ़ी ज़्यादा इंप्रूव हुई है, इसलिए आरसीबी के भी इस बार जीतने के काफ़ी ज़्यादा चांसेस हैं। उसके अलावा दोस्तों ओवरऑल अगर आप देखो थर्टी वन मैच खेले गए हैं, आरसीबी ने बारह जीते हैं, मुंबई इंडियंस ने उन्नीस जीते हैं, मतलब कि ओवरऑल आप रिकॉर्ड देखोगे तो डेफिनेटली मुंबई इंडियंस का जो पलड़ा है वो थोड़ा सा भारी है। बात करते हैं दोस्तों हम नेक्स्ट अपने माई इलेवन सर्कल एप्लीकेशन के बारे में। तो यार इसके जो डाउनलोड लिंक है वो आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। दोस्तों उस लिंक से जब आप माई इलेवन सर्कल को डाउनलोड करोगे तो आपको मिलेगा सबसे पहले तो पंद्रह सौ रुपये तक का साइन अप बोनस। दूसरा आपको जो बेनिफिट मिलेगा वो है ट्वेंटी परसेंट एक्स्ट्रा कैश, जो कि आपको और कहीं पर भी नहीं मिलेगा आपके फर्स्ट डिपॉजिट पर, ठीक है। डिपॉजिट करो और आपको ट्वेंटी परसेंट एक्स्ट्रा कैश आपके वॉलेट में भेज दिया जाएगा। तीसरा दोस्तों वहाँ पर आपको पता है बीट दी एक्सपर्ट का कॉन्टेस्ट चलता है, जिसमें आपने अगर एक्सपर्ट को बीट कर दिया यानी कि वी वी एस लक्ष्मण साहब को बीट कर दिया तो फिर आपको डायरेक्ट पाँच गुना प्राइस दी जाती है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। और वहाँ पर ग्रैंड लीग तो चलती ही चलती है, ठीक है। ग्रैंड लीग की फर्स्ट प्राइस आज के मैच में एक करोड़ नहीं है भाई, आज के मैच में दो करोड़ है, जो कि इंडियाज बिगेस्ट है। तो यार जिसने भी अभी तक माई इलेवन सर्कल डाउनलोड नहीं किया हो वो कर सकता है, डेफिनेटली लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन कमेंट बॉक्स में मिल जाएगी। बात करते हैं दोस्तों हम आरसीबी की टीम न्यूज़ के बारे में। देखो दोस्तों मैं आपको थोड़ा जल्दी जल्दी बताऊंगा इस वीडियो में, क्योंकि मैंने ये वीडियो सिर्फ इस तरीके से बनाया है कि आपको सारे स्टेट्स एक बार के लिए पता लग जाए, ताकि आप खुद की टीम बना सको, अच्छी टीम बना सको और इस मैच में भी अच्छी खासी विनिंग कर सको, ठीक है। मेरी हालत खराब है, मैं तो अभी ये वीडियो बना के और जो है अच्छे से सोने की कोशिश करूंगा, ठीक है। खैर दोस्तों बात करें देखो आरसीबी की टीम न्यूज़ के बारे में, तो सबसे पहले ग्लेन मैक्सवेल जो है इस मैच के लिए अवेलेबल है, आराम से कोई दिक्कत नहीं है। और ग्लेन मैक्सवेल आ गया है तो मतलब आरसीबी की जो टीम है वो और ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हो जाती है, ठीक है। रिप्लेस किसे करेंगे, शेरफन रदरफोर्ड को करेंगे, जिन्होंने अभी तक इस सीजन में कोई खास इंपैक्ट डाला नहीं है। उसके अलावा दोस्तों ग्लेन मैक्सवेल आ गए तो बैटिंग तो करेंगे ही करेंगे, लेकिन इस मैच में आपको बॉलिंग भी करते हुए दिख सकते हैं। जैसा कि आपको पता है ग्लेन मैक्सवेल दोस्तों एक ऑलराउंडर है, बैटिंग हर बार करते हैं, बॉलिंग कभी कभी करते हैं, लेकिन इस मैच में आपको करते हुए देख सकते हैं क्योंकि लेफ्ट हैंडर्स के सामने वो अच्छी बॉलिंग करते हैं। और इस मैच में आपको ईशान किशन और तिलक वर्मा जो एमआई के टॉप ऑर्डर बैट्समैन हैं, इनको आप लेफ्ट हैंड बैटिंग करते हुए देख लोगे, ठीक है। उसके अलावा दोस्तों एक चेंज आरसीबी की टीम में जो हो सकता है वो ये है कि अनुज रावत जो कि ओपनर है उनको महिपाल लोमरोड से रिप्लेस किया जा सकता है। इसके चांसेस थोड़े कम है लेकिन हो सकता है। मेरे को तो लगता है कि यार अनुज रावत ही जो आपको खेलते हुए दिखेंगे, क्योंकि डिसेंट पारी खेल तो रहा है बंदा, और क्या बंदे की जान लोगे, ठीक है। उसके अलावा दोस्तों अगर नेक्स्ट की अगर मैं बात करूँ तो हर्षल पटेल, देखो कल वाला जो मैच था उसमें मैंने आपको राशिद खान के बारे में सेम बात बोली थी कि दस मैच में अठारह विकेट वो ले चुका है, और इस वाले मैच में सेम बात बोल रहा हूँ हर्षल पटेल के लिए कि दस मैच में मुंबई के अगेंस्ट अठारह विकेट हर्षल पटेल ले चुके हैं, जिनमें इनकी इकोनॉमी रेट भी सेवन पॉइंट फाइव की रहती है और एवरेज भी जो है ट्वेल्व पॉइंट नाइन फोर का रहता है, जो कि काफ़ी शानदार है। इसलिए बोल रहा हूँ हर्षल पटेल आपकी टीम के लिए एक काफ़ी अच्छे पिक रहने वाले हैं। मैं तो बोलता हूँ कि वाइस कैप्टन भी आप हर्षल पटेल को बना सकते हो। और उसके अलावा दोस्तों अपने पास आरसीबी की तरफ से और कोई भी न्यूज़ अगर आएगी तो वो आपके साथ हम अपने टेलीग्राम चैनल पर शेयर कर देंगे, टेलीग्राम चैनल आप ज्वाइन करके रख लेना। अब बात करते हैं दोस्तों हम अपने गिव अवे के बारे में। जैसा कि आपको पता है अपने हर वीडियो में दो गिव अवे होते हैं, लेकिन इस वीडियो में सिर्फ एक गिव अवे है, क्योंकि डेली जब दो मैच होते हैं ना तो यार दो दो गिव अवे नहीं दिए जा सकते, ठीक है। तो इस मैच में सिर्फ एक गिव अवे है, जो फर्स्ट लाइक एंड कमेंट वाला गिव अवे था वो मैंने कट कर दिया। जो क्वेश्चन गिव अवे है वो इस मैच में भी आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। इसमें क्या होगा, दो सवाल मैं आपसे पूछूंगा और दोनों सवालों के जवाब आप जो है कमेंट सेक्शन में दे सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, अनलिमिटेड कमेंट कर सकते हो, ये सब आपको पता है अगर आप हमारे रेगुलर वीडियोस देखते हो, ठीक है। बस अपने जो गिव अवे में पार्टिसिपेट करने के दो रूल हैं वो आपको फॉलो करना है। एक तो आपको हमारे चैनल का सब्सक्राइबर होना बहुत ज़्यादा जरूरी है, दूसरा आपको इस वीडियो को लाइक करना जरूरी है, ठीक है। तो दोस्तों गिव अवे का जो पहला सवाल है उसमें आपको बताना है कि इस मैच का मैन ऑफ the match कौन रहेगा। और अभी रुक जाना, अभी कमेंट मत करना, दूसरा सवाल सुन लेना, उसके बाद आपको कमेंट करना है और अनलिमिटेड कमेंट आप कर सकते हो, ठीक है। बात करते हैं दोस्तों हम मुंबई इंडियंस की टीम न्यूज़ के बारे में, उसकी आरसीबी की टीम न्यूज़ मैंने आपको बता दी है। अब एमआई की टीम न्यूज़ के बारे में बात करें तो यार सबसे पहली बात तो एमआई ने इस सीजन में कोई खास परफॉर्मेंस नहीं की है, और ये बात मैंने आपको पहले भी बता दिया कि अगर उन्हें जीतना है तो अब जीतना स्टार्ट करना पड़ेगा, ठीक है। उसके बाद दोस्तों एक जो मेन रीजन है इनकी अच्छी परफॉर्मेंस नहीं करने का वो है इनके बॉलर्स, क्योंकि इनके जो बॉलर्स हैं जैसे कि बसील तंबी हो गए या फिर डेनियल सेम्स हो गए, वो काफ़ी ज़्यादा ठुक रहे हैं। मतलब कि डेनियल सेम्स की अगर आप पिछले मैच की इकोनॉमी रेट जाके देखोगे तो आप भी बहुत चक्के रह जाओगे कि इतना ज़्यादा कोई कैसे ठुक सकता है, ठीक है। सेम बात है बसील तंबी ने को भी जोस बटलर ने धोया था अभी एक दो मैच पहले, एक ओवर में छब्बीस रन मारे थे। तो वही बात है कि ये जो बॉलर्स है ना ये उतनी अच्छी परफॉर्मेंस मुंबई इंडियंस की टीम की तरफ से नहीं कर पा रहे हैं। अब और बैट्समैन में भी दोस्तों कोई खास परफॉर्मेंस आ नहीं रही है, क्योंकि पोलार्ड जो हो गए, रोहित शर्मा जो हो गए, वो उतनी अच्छी परफॉर्मेंस उतनी बड़ी पारी अपनी टीम के लिए नहीं खेल पा रहे हैं। हालांकि दोस्तों पोलार्ड ने पिछले मैच में एक क्विक पारी जरूर खेली थी, शायद पाँच छह बॉलों में बीस से भी ज़्यादा के रन बनाए थे, तो मेरे को लगता है कि पोलार्ड धीरे धीरे अपनी फॉर्म वापस ढूंढ रहे हैं और इस मैच में आपके लिए ट्रंप कार्ड साबित हो सकता है। अब दोस्तों ये बात जो मैंने आपको बोली, इस बात को आपको एकदम गौर करना है कि पोलार्ड इस मैच में आपके लिए ट्रंप कार्ड साबित हो सकते हैं। ये एक ए, दो सेकंड में मैंने बात बोली है, लेकिन आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट साबित हो सकती है, ठीक है। उसके अलावा दोस्तों डेनियल सैम्स जो कि काफ़ी ज़्यादा ठुके थे, उनको फेबियन एलन से रिप्लेस किया जा सकता है, थोड़े बहुत चांसेस हैं। बाकी मेरे को लगता है कि एक बार और डेनियल सैम्स को चांस दिया जाएगा मुंबई की तरफ से। और दोस्तों जो बसिल तंबी है वो जयदेव उनादकट के द्वारा रिप्लेस किया जा सकते हैं, जो कि एक्सपीरियंस्ड खिलाड़ी हैं, अच्छी बॉलिंग कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो ये दो चेंजेस आपको मुंबई इंडियंस की टीम में आज देखने को मिल सकते हैं। कोई कंफर्म न्यूज़ अपने पास नहीं है कि ये दोनों चेंज होंगे ही होंगे, कोई ऑफिशियल न्यूज़ अपने पास नहीं है, इसलिए मैं बोल रहा हूँ ऑफिशियल न्यूज़ का आपको वेट करना है और जैसे ही ऑफिशियल न्यूज़ आएगी मैं आपके साथ अपने टेलीग्राम चैनल पर वो शेयर कर दूंगा। अब दोस्तों बात करते हैं, देखो हम टीम न्यूज़ की बात कर ली है तो एक्सपेक्टेड प्लेइंग इलेवन, तो जो अपनी आरसीबी की एक्सपेक्टेड प्लेइंग इलेवन है वो आपको अभी अपनी स्क्रीन के ऊपर दिख पा रही होगी, जिसमें फाफ डु प्लेसी और अनुज रावत जो है ओपनिंग करते हुए दिख जाएंगे, विराट कोहली, ग्लेन मैक्सवेल, दिनेश कार्तिक, उसके बाद शहबाज अहमद, David Willey, Harshal Patel, Wanindu Hasaranga, Mohammed Siraj and Akashdeep, ठीक है। ये सारे प्लेयर आपको इस मैच में खेलते हुए दिख सकते हैं। एंड I don't think यार इनमें कोई भी चेंज हुआ, लेकिन हो अगर हो जाए, क्या पता हो जाए यार, तो ज़्यादा से ज़्यादा एक या दो चेंज होंगे और जो भी चेंज होंगे वो आपके साथ अपने टेलीग्राम चैनल पर शेयर कर दिए जाएंगे फाइनल टीम से पहले। वहीं अगर दोस्तों मैं बात करूँ इन्हीं सारे प्लेयर के सारे रिकॉर्ड के बारे में, तो वो भी आपको अपनी स्क्रीन के ऊपर दिख पा रहे होंगे। सबसे पहले अगर हम बात करें फाफ डु प्लेसी की, तो आईपीएल 2021 तक ये टोटल 100 मैच खेल चुके थे, 2935 रन बना चुके थे, 35 के समथिंग बैटिंग एवरेज था। और इस सीजन में जो तीन मैच खेले हैं, पहले मैच में 88 रनों की पारी खेली, दूसरे मैच में मात्र पांच रन पे आउट हो गए, लेकिन तीसरे मैच में वापस एक ठीक स्टार्ट अपनी टीम को दिलाई, 29 रनों की पारी अपनी टीम, टीम के लिए खेली। उसके बाद दोस्तों अनुज रावत आईपीएल 2021 तक इनके सिर्फ दो मैच थे, लेकिन इस सीजन में तीन मैच खेल चुके हैं। पहले मैच में इक्कीस रन, दूसरे मैच में डक पर आउट हुए और तीसरे मैच में छब्बीस रन, यानी कि स्टार्ट इन्हें मिल रही है, बड़ी पारी में कन्वर्ट करने की देर है। उसके बाद दोस्तों विराट कोहली एक्सपीरियंस काफी ज्यादा है, रन भी काफी ज्यादा है, एवरेज भी काफी सही है और इस सीजन में पहले मैच में एक अच्छी पारी जरूर आई थी, लेकिन उसके बाद जो दो मैच हैं वो थोड़े इनके सस्ते ही गए हैं। पिछले मैच में दोस्तों ये जो है रन आउट हो गए थे, अदरवाइज अच्छी पारी खेल सकते थे। ग्लेन मैक्सवेल ने दोस्तों इस सीजन में खेला नहीं है, बाकी ओवरऑल अगर आप इनके रिकॉर्ड देखोगे तो काफी बेहतरीन है। और दिनेश कार्तिक ने दोस्तों हर एक मैच में बहुत अच्छी परफॉर्मेंस अपनी टीम के लिए की है, अभी तक इनको आउट नहीं कर पाया। ध्यान दीजिए, पहले मैच में थर्टी टू not out, दूसरे मैच में चौदह not out और तीसरे मैच में फोर्टी फोर not out की जो पारी है इन्होंने अपनी टीम के लिए खेली है। तो दिनेश कार्तिक भी आपकी टीम के लिए एक ट्रम्प पिक की तरह काम आ सकते हैं, ध्यान रखना। नेक्स्ट आगे दोस्तों अपने पास ऑप्शन आ जाता है शहबाज अहमद का, जो भी एक काफी अच्छे ऑलराउंडर है, लेकिन ऑलराउंडर वाले काम इनसे करवा नहीं रहे, इनको बॉलिंग मिल नहीं रही है ज़्यादा। बैटिंग में दोस्तों ये अच्छी परफॉर्मेंस जरूर कर रहे हैं, पहले मैच में बॉलिंग मिली थी जीरो विकेट है, लेकिन फिर उसके बाद बैटिंग मिली तो ट्वेंटी सेवन रन और फोर्टी फाइव रनों की पारी अपनी टीम के लिए खेली, जो कि जीतने में काफ़ी ज़्यादा हेल्प की। उसके बाद दोस्तों नेक्स्ट हसरंगा हैं, जिन्होंने तीन मैच में टोटल छह विकेट अपनी टीम के नाम कर दिए हैं। हर्षल पटेल हैं, जिन्होंने तीन मैच में चार विकेट कर दिए हैं, ठीक है। ये सारे रिकॉर्ड यार आप एक काम करना, स्क्रीन को पॉज करना और देख लेना। जैसा कि मैंने आपको बताया, मेरे को जो है ये वीडियो थोड़ा सा जल्दी खत्म करना है और जो सारे स्टेट्स हैं वो बताने के लिए ही मैंने आपके लिए ये वीडियो बनाया है, ठीक है। अगर हम बात करें दोस्तों मुंबई इंडियंस की एक्सपेक्टेड प्लेइंग इलेवन की, तो वो भी आपको अपनी स्क्रीन के ऊपर दिख पा रही होगी। इसमें देख लो आप रोहित शर्मा, ईशान किशन, तिलक वर्मा, सूर्य कुमार यादव, डेवाल्ड ब्रेविस, जिन्होंने पिछले मैच में टिम डेविड को रिप्लेस किया था और अच्छी पारी खेली थी, तो I think इस मैच में कंटिन्यू रह सकते हैं। टिम डेविड को थोड़ी देर और बेंच पर बिठाया जा सकता है, ठीक है। क्योरन पोलार्ड, डेनियल सैम्स को मेरे को लगता है कि एक बार और चांस मिलेगा डेनियल सैम्स को, ठीक है। पोलार्ड ने पिछले मैच में फॉर्म वापस ढूंढी है, तो ध्यान रखना ये बंदा आग लगा सकता है स्टेज पर। उसके बाद मुरुगन अश्विन, टाइमल मिल्स, ये सब आप देख लो, ठीक है। अगर इनमें कोई चेंज होता है तो हो सकता है कि जयदेव उनादकट की जगह वापस बसील थम्पी खेले, कोई ऑफिशियल न्यूज नहीं है।
डेनियल सैम्स की जगह हो सकता है कि फेबियन एलन को खिलाया जाए, ठीक है। और कोई एक आधा और चेंज होगा तो वो उसके आपके साथ टॉस के टाइम पे टेलीग्राम चैनल पर शेयर कर दिया जाएगा। टेलीग्राम चैनल आपको जरूर से ज्वाइन कर लेना, याद रखना लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स में मिल जाएगी। बात करते हैं दोस्तों इन्हीं Players के सारे रिकॉर्ड के बारे में। तो रोहित शर्मा की अगर मैं बात करूँ तो आईपीएल 2021 तक 214 मैच खेल चुके थे, 5600 से ऊपर रन थे, 31 प्लस का बैटिंग एवरेज था। और दोस्तों इनकी जो रिसेंट परफॉर्मेंस है, फर्स्ट मैच में 41 रनों की पारी जरूर आई थी, उसके बाद जो दो मैच हैं वो थोड़े सस्ते गए हैं। ईशान किशन की अगर दोस्तों मैं बात करूँ तो हर मैच में अच्छी परफॉर्मेंस आई, 81, 54, पिछले मैच में थोड़ी सी कम परफॉर्मेंस आई, पैट कमिंस जो इनको आउट करके ले गए थे। ये बात मैंने आपको जब एमआई और केकेआर का वीडियो बनाया था तब भी बोला था कि भाई ईशान किशन पिछले पांच मैच में पांच बार फिफ्टी लगा चुका है, लेकिन इस मैच में पैट कमिंस से खतरा है, ये उनको आउट कर सकता है। अगर भरोसा नहीं है ये बात मैंने बोली थी, वीडियो जाके देखो आपको पता लग जाएगा। ये दोस्तों जो छोटी-छोटी बातें मैं आपके लिए वीडियो में लाता हूँ, जो मैं बोल देता हूँ, अगर आपने उन बातों को ध्यान से सुन लिया तो आपकी जो विनिंग है ना वो काफ़ी अच्छी हो सकती है, काफ़ी जो प्रॉफिट है वो आराम से कमा सकते हो। तिलक वर्मा ने दोस्तों बहुत अच्छी परफॉर्मेंस की है मुंबई इंडियंस के लिए, दिल जीत लिया यार लोंडे ने। मतलब पहले मैच में 22, दूसरे मैच में 61, तीसरे मैच में भी 38 not out की गजब की पारी अपनी टीम के लिए खेली। वही मैं बोल रहा हूँ, तिलक वर्मा एक उभरता हुआ सितारा इंडियन टीम के लिए भी काफ़ी काम आएगा और इस टाइम के लिए मुंबई इंडियंस को भी काफ़ी ज़्यादा काम आ रहा है। सूर्य कुमार यादव को दोस्तों पिछले मैच में खेलने का मौका मिला, आते ही भाई ने आग लगा दी और स्काई है यार, वो तो स्काई को छुएगा ही छुएगा। 52 रनों की पारी अपनी टीम के लिए खेली। डेवाल्ड ब्रेविस को पिछले मैच में मौका मिला, 29 रनों की एक क्विक पारी अपनी टीम के लिए खेली और काफी अच्छी परफॉर्मेंस, काफी बेहतरीन शॉट जो है इन्होंने लगाए थे। उसके बाद दोस्तों क्योरन पोलार्ड का जैसा मैंने आपको बताया कि पहले दो मैच में अच्छी फॉर्म नहीं थी, अगर आप देखोगे तो फर्स्ट मैच में मात्र तीन रन, दूसरे मैच में बाईस रन बनाए थे सौ की स्ट्राइक रेट के समथिंग से और एक विकेट लिया था, काफी ज्यादा रन ठुकवाते हुए। और साथ ही साथ पिछले मैच में ट्वेंटी टू not out की पारी जरूर खेली थी मात्र पांच और छह बॉल में, इसलिए पिछले मैच में मैं ऐसा कह सकता हूँ कि फॉर्म इन्होंने वापस ढूंढी है। उसके अलावा दोस्तों डेनियल सिम्स अभी तक तीन मैच में टोटल एक ही विकेट अपनी टीम के नाम कर पाए हैं, लेकिन रन बहुत ठुकवाए हैं, इसलिए हो सकता है इनको रिप्लेस किया जाए। मुरुगन अश्विन ने तीन मैच में चार विकेट ले लिए हैं। टाइमल मिल्स ने भी दोस्तों तीन मैच में टोटल छह विकेट ले जरूर लिए हैं, लेकिन रन तो ये भी ठुकवा रहे हैं। जसप्रीत बुमराह तीन मैच में तीन विकेट हैं और बचिल तंबी तीन मैच में तीन विकेट है। बचिल तंबी को मैंने यहाँ पर इंक्लूड इसलिए किया है क्योंकि पिछले मैच में इनकी इकोनॉमी रेट ठीक थी, तो हो सकता है इनको जो है रखा जाए, इनको जो है इस मैच में खिलाया जाए। तो दोस्तों ये हो गई अपनी एमआई की भी। अब बात करते हैं दोस्तों अपने गिव अवे के दूसरे सवाल के बारे में। एक सवाल मैंने आपसे ऑलरेडी पूछ लिया था, जो दूसरा सवाल है उसमें आपको बताना है कि इस मैच में विराट कोहली कितना स्कोर करेंगे और उनका विकेट इस मैच में कौन लेगा, ठीक है। तो ये दोनों सवाल हो चुके हैं, दोनों सवालों के जवाब आप कमेंट सेक्शन में दे सकते हो और अनलिमिटेड कमेंट कर सकते हो, उसकी चिंता मत करो। बस अपने जो गिव अवे के दो रूल हैं वो आपको फॉलो करने हैं। एक तो चैनल का सब्सक्राइबर होना आपका जरूरी है, दूसरा आपको इस वीडियो को लाइक करना जरूरी है। बात करते हैं दोस्तों हम कुछ इंटरेस्टिंग प्लेयर बैटल्स के बारे में, और प्लेयर बैटल काफी ज्यादा है और काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो एक बार के लिए यहाँ पर आपका पूरा फोकस होना चाहिए। सबसे पहले दोस्तों विराट कोहली और जसप्रीत बुमराह की अगर हम बात करें तो विराट कोहली और जसप्रीत बुमराह का कुछ ऐसा सीन है कि विराट कोहली को जसप्रीत बुमराह ने परेशान किया है, तो ध्यान रखना इस मैच में भी कर सकते हैं क्योंकि 84 बॉल में 4 टाइम्स विकेट विराट कोहली जसप्रीत बुमराह को गवा चुके हैं। दोस्तों एक कम करता हूं आपको जो है बैट्समैन वाइज समझाता हूं। तो विराट कोहली को जसप्रीत बुमराह ने परेशान किया और दूसरा जो बॉलर विराट कोहली को परेशान करता है मुंबई इंडियंस का, उनका नाम है क्योरन पोलार्ड। तो ध्यान रखना जब विराट कोहली बैटिंग करने आए हैं तब क्योरन पोलार्ड को बॉलिंग थमाई जा सकती है, क्योंकि इन्होंने 29 बॉल में तीन बार विकेट ले लिया है यार। मतलब कि जसप्रीत बुमराह से भी ज्यादा परेशान अगर कोई करता है विराट कोहली को तो उनका नाम है क्योरन पोलार्ड, जो कि एक ऑलराउंडर है, लेकिन अपनी बॉलिंग की वजह से विराट कोहली को काफी ज्यादा तंग किया है। तो ध्यान रखना विराट कोहली अगर इस मैच में अच्छी परफॉर्मेंस नहीं करते हैं तो उसका कारण या तो जसप्रीत बुमराह हो सकते हैं या फिर क्योरन पोलार्ड हो सकते हैं। उसके बाद दोस्तों नेक्स्ट दिनेश कार्तिक को अगर मैं उठाऊं तो यार दिनेश कार्तिक का कुछ ऐसा सीन है कि कोई भी बंदा सामने आ जाए उसको ये तो मारेगा, कोई भी बंदा सामने आ जाए उसको ये तो मारेगा, क्योंकि और रिसेंटली इनको कोई आउट भी नहीं कर पाया, मतलब कि इनकी जो परफॉर्मेंस है, इनकी जो फॉर्म है वो टॉप नोच रही है। जयदेव उनादकट अगर खेलते हैं तो ध्यान रखना जयदेव उनादकट को भी ये बंदा सुझा के रख सकते हैं, क्योंकि 56 बॉल में 104 रन बना दिया, यानी कि कितनी गजब की स्ट्राइक रेट आप खुद सोचो, और अपना विकेट एक बार भी नहीं दिया है। साथ ही साथ जसप्रीत बुमराह की अगर मैं बात करूँ तो थर्टी बॉल में फिफ्टी रन इनके भी मारे हैं और अपना विकेट जसप्रीत बुमराह को भी नहीं दिया। तो ध्यान रखना Dinesh Karthik is a trump pick, आज के इस मैच के लिए आपको जादू करके दे सकते हैं, ठीक है। उसके अलावा दोस्तों नेक्स्ट अगर हम बात करें तो ग्लेन मैक्सवेल आ जाते हैं। ग्लेन मैक्सवेल और बुमराह की कहानी जो है वो पुरानी है, क्योंकि ग्लेन मैक्सवेल को बुमराह ने काफ़ी ज़्यादा मतलब हद से ज़्यादा परेशान किया यार। अगर आप ध्यान से देखोगे तो ग्लेन मैक्सवेल को जितना परेशान बुमराह ने किया है उतना परेशान तो बुमराह ने विराट कोहली को भी नहीं किया है, क्योंकि 36 बॉल ओनली 36 बॉल्स में पांच बार अपना विकेट ग्लेन मैक्सवेल बुमराह को खो चुके हैं, साथ ही साथ ओनली चौवालीस रन बनाए हैं। तो ध्यान रखना ग्लेन मैक्सवेल इस मैच में आपको खेलते हुए दिख जरूर जाएंगे, लेकिन हो सकता है उतनी बड़ी पारी नहीं खेल पाए अगर बुमराह को बॉल थमा दी गई, ध्यान रखना, ठीक है। और भाई रोहित शर्मा की आदत है, जैसे ही रोहित शर्मा को कोई विकेट चाहिए होता है तो उनके दिमाग में सारे मैच ऑन रखते हैं, सारे के सारे जो मैचअप होते हैं उनके दिमाग में होते हैं, तो वो बुमराह का यूज कर सकते हैं, ठीक है। उसके अलावा दोस्तों ग्लेन मैक्सवेल को डेनियल सैम्स ने भी थोड़ा परेशान किया है, लेकिन डेनियल सैम्स के इस मैच में खेलने के चांसेस थोड़े कम है। हालांकि आप देख लो 33 बॉल में दो बार विकेट एंड डेनियल सैम्स को भी ग्लेन मैक्सवेल गंवा चुके हैं। और उसके बाद दोस्तों अपने जो लास्ट दो प्लेयर बैटल बचते हैं वो इंक्लूड करते हैं फाफ डु प्लेसी को। और फाफ डु प्लेसी दोस्तों ये जो दोनों प्लेयर बैटल हैं इसके अकॉर्डिंग ये इशारा करते हैं कि इस मैच में अच्छी परफॉर्मेंस कर सकते हैं, क्योंकि 34 बॉल जो बुमराह की खेली है उसमें 58 रन बनाए हैं, विकेट अपना नहीं दिया है। और उसके अलावा आप जयदेव उनादकट की बात करो तो 25 बॉल में 51 रन और विकेट सिर्फ एक बार, यानी कि 200 से ज़्यादा की स्ट्राइक रेट पे एक बार विकेट दिया है, तो कोई बात नहीं है। दोस्तों ये हो गए अपने आरसीबी के बैट्समैन और मुंबई इंडियंस के बॉलर्स के जो प्लेयर बैटल थे वो। अब हम बात करेंगे मुंबई इंडियंस के बैट्समैन और आरसीबी के जो बॉलर हैं, लेकिन उससे पहले देखो मैंने दो दो यहाँ पर बैनर लगा रहे हैं सब्सक्राइबर नाउ के, तो यार जिसने भी सब्सक्राइब नहीं किया हो वो सब्सक्राइब कर लेना, आपका काफ़ी ज़्यादा फायदा है उसमें, ठीक है। बात करते हैं दोस्तों हम मुंबई इंडियंस के बैट्समैन और आरसीबी के बॉलर्स के बारे में। तो सबसे पहले आता है क्योरन पोलार्ड, जिनको हर्षल पटेल ने परेशान किया है क्योंकि ट्वेंटी बॉल में ट्वेंटी रन दिए हैं और दो बार उनका विकेट ले चुके हैं। तो ध्यान रखना अगर पोलार्ड सच में अपनी फॉर्म वापस ढूंढ चुके हैं तो हर्षल पटेल के आगे स्ट्रगल कर सकते हैं, जो कैप्टन है वो हर्षल पटेल को बॉलिंग थमा सकते हैं। उसके अलावा दोस्तों सिराज के सामने भी थोड़ा स्ट्रगल किया, थर्टीन बॉल में एट रन बनाए हैं, अपना एक बार विकेट दे चुके हैं क्योरन पोलार्ड सिराज को भी। रोहित शर्मा और हर्षल पटेल की कहानी भी आपको दिख रही होगी, हर्षल पटेल ने रोहित शर्मा को भी काफी ज्यादा परेशान किया है। और ईशान किशन और मोहम्मद सिराज की कहानी में ईशान किशन जीतते हैं क्योंकि सोलह बॉल में ट्वेंटी रन बना दिए, यानी कि लगभग दो सौ की स्ट्राइक रेट आ जाती है और एक बार विकेट चलता है, कोई बात नहीं है, ठीक है। तो ये सारे जो प्लेयर बैटल हैं ये हो गए हैं मुंबई और आरसीबी के। तो दोस्तों यार मैंने आपको अभी तक जो है pitch report, venue report, expected playing eleven, playing eleven के सारे रिकॉर्ड, टीम न्यूज़ दोनों टीम्स की, ठीक है, और प्लेयर बैटल्स, इतनी सारी न्यूज़ आपको बता दी है, ठीक है। अगर और कोई अपने पास अपडेट आती है, आपको बताने लायक जरूरी न्यूज़ आती है, तो आपके साथ मैं टेलीग्राम चैनल पर शेयर कर दूंगा। फिलहाल मैं आपको अपने मोबाइल की स्क्रीन पर लेकर जाके स्मॉल की टीम और डिफरेंट कॉम्बिनेशन बना के दिखा। तो दोस्तों मैं आ गया हूँ यार अपने मोबाइल की स्क्रीन पर और आगे इस वीडियो में दोस्तों मैं आपको अपनी टीम तो बना के दिखा दूंगा, डिफरेंट कॉम्बिनेशन भी बना के दिखा दूंगा। कुछ ग्रैंड लीग के प्लेयर्स मैंने आपको ऑलरेडी बता दिए हैं और कुछ ग्रैंड लीग के प्लेयर्स के बारे में मैं आपको आगे वीडियो में और बता दूंगा। लेकिन दोस्तों एक बात जो मैं आपसे बोलना चाहूँगा और वो काफ़ी इंपॉर्टेंट बात है कि यार आगे इस वीडियो में मैं आपको जो भी टीम बना के दिखाने वाला हूँ, जो भी कॉम्बिनेशन बना के दिखाने वाला हूँ, वो अपनी फाइनल टीम नहीं होगी, वो अपने फाइनल कॉम्बिनेशन नहीं होंगे, क्योंकि यार फाइनल टीम और फाइनल कॉम्बिनेशन के लिए ना अपने पास फाइनल अपडेट आना जरूरी है, ठीक है। और जब तक टॉस नहीं होता था तब तक इन दोनों टीम्स की तरफ से अपने पास नई नई अपडेट आना, आती रहेंगी। टॉस होने के बाद दोस्तों अपने को पता चलेगा कि कौन सी टीम पहले बैटिंग करी है, कौन सी टीम पहले बॉलिंग करी है। टॉस होने के बाद अपने को पिच के बारे में पता चलेगा, टॉस होने के बाद अपने पास फाइनल प्लेइंग इलेवन आएगी। तो दोस्तों ये जितनी भी अपडेट आएंगी ना, इन सभी की वजह से अपनी टीम में भी बहुत सारे चेंजेस हो सकते हैं। और दोस्तों अपनी टीम में यार जो भी चेंजेस होंगे, जो भी अपडेट होंगे, वो सारे करके अपनी जो फाइनल टीम है वो आपको प्रोवाइड करवाई जाएगी हमारे टेलीग्राम चैनल Fantasy Support पर, जिसकी जो फ्री ज्वाइनिंग लिंक है वो मैंने आपको नीचे डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स में दे रखी है। दोस्तों जैसा कि मैंने आपको बताया, फाइनल टीम के लिए, फाइनल अपडेट के लिए आपको हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना काफ़ी ज़्यादा जरूरी है यार, क्योंकि मतलब जब तक आपके पास फाइनल अपडेट्स नहीं रहेंगी, फाइनल टीम नहीं रहेगी, जब तक आपके जीतने के जो चांसेस हैं वो काफ़ी ज़्यादा कम रहेंगे। इसलिए बोल रहा हूँ ज्वाइनिंग एकदम फ्री, आपको पता है, कोई भी दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो आपको ज्वाइन हो जाना है। आपके साथ यहाँ पर फाइनल टीम, ग्रैंड लीग की टिप्स वगैरह भी शेयर किए जाएंगे, आपके पास गिव अवे और ऑफर भी यहाँ पर लाए जाएंगे, ठीक है। तो जिसने भी ज्वाइन नहीं किया हो, ये वीडियो खत्म होते ही सबसे पहला काम आपको यही करना है, अपना डिस्क्रिप्शन खोलना है, कमेंट बॉक्स खोलना है, आपको लिंक दिख जाएगी, उस पर क्लिक करके हमारे टेलीग्राम चैनल से आपको जरूर से ज्वाइन हो जाना है। दोस्तों बात करें यार अगर हम अपनी टीम के बारे में, तो देखो विकेट कीपर सेक्शन में आपके पास ईशान किशन, दिनेश कार्तिक और अनुज रावत, ये तीन ऑप्शन आते हैं। अनुज रावत एक यंगस्टर है, इसलिए एक बार के लिए इनको हटा दो, अपनी स्मॉल लीग टीम में नहीं रखेंगे। लेकिन बात करें यार इन दोनों के बारे में, तो दोनों के दोनों काफ़ी अच्छे प्लेयर हैं, ठीक है। दिनेश कार्तिक का बात यह कि यार बैटिंग ऑर्डर फिक्स नहीं है, क्योंकि पिछले मैच में इन्हें काफ़ी ज़्यादा डाउन भेजा गया था, नंबर सात पर इन्हें भेजा गया था, तो ये एक दिक्कत जरूर आ जाती है। अदरवाइज जो दिनेश कार्तिक है वो आपकी टीम के लिए काफ़ी अच्छे पिक साबित हो सकते हैं अगर इन्हें थोड़ा सा ऊपर भेजा गया। अब वो देखते हैं क्या आरसीबी वाले कि यार दिनेश कार्तिक है तो इन्हें डेथ ओवर्स में ही भेजा जाएगा, ऐसा कुछ देखते हैं, और वो डेथ ओवर्स में आके अपना काम कर देते हैं वैसे, ठीक है, ठीक है। तो फिलहाल के लिए ओपनर को तो ईशान किशन को हम अपनी टीम में रखेंगे, और दिनेश कार्तिक के बारे में एक सेकंड रुको, हम और बात करेंगे आगे, ठीक है। बैट्समैन सेक्शन में आते हैं, फाफ डु प्लेसी डेफिनेटली हम अपनी टीम में रखने वाले हैं, क्योंकि इनका तो मैंने आपको कोई ज़्यादा इंटरेस्टिंग प्लेयर बैटल भी नहीं बताया, ठीक है। इनको कोई ज़्यादा परेशान भी नहीं करता। विराट कोहली को जरूर बहुत लोग परेशान करते हैं, तो आप अपनी ग्रैंड लीग की कुछ टीम्स में विराट कोहली को ड्रॉप कर सकते हो, आप अपनी ग्रैंड लीग की कुछ टीम्स में रोहित शर्मा को ड्रॉप कर सकते हो, सूर्य कुमार यादव को तो हम फिर भी अपनी टीम में उठाएंगे। और नीचे से दोस्तों उठाने लायक जो चॉइस है वो आपके पास एक तिलक वर्मा की ओर बचती है, ठीक है। तो अगर आपको सेफ जाना हो तो इन दोनों को अपनी टीम में पिक कर लेना, अगर थोड़ा रिस्की खेलना हो तो एक को ड्रॉप करके यहाँ से तिलक वर्मा चुन लेना, ठीक है। जो भी आपको चाहिए ये आप कर सकते हो। फिलहाल के लिए एक काम करते हैं, इन दोनों को भी हटाते हैं, बाद में बात करेंगे। पहले ऑलराउंडर सेक्शन में आते हैं तो ग्लेन मैक्सवेल अपनी टीम में रहने वाले हैं, ये बात ध्यान रखना। इनको हालांकि परेशान जरूर करते हैं वो डेनियल सैम्स और जसप्रीत बुमराह, और जसप्रीत बुमराह तो नेक्स्ट लेवल परेशान करते हैं, लेकिन ये आज बॉलिंग भी कर सकते हैं, ठीक है। ये बात ध्यान में रखते हुए ग्लेन मैक्सवेल को मैंने अपनी टीम में रख लिया। वानिंदु हसरंगा को मैंने अपनी टीम में रख लिया क्योंकि यार रखना ही है आखिर। क्योरन पोलार्ड का मैंने आपको बताया आपको ग्रैंड लीग में काफी अच्छी परफॉर्मेंस करके दे सकते हैं। डेनियल सैम्स अभी रहने दो, और नीचे से दोस्तों शहबाज अहमद हैं जो कि एक पावर हिटर हैं, लेकिन एक बार के लिए रहने दो। डेवाल्ड ब्रेविस जो है आपके लिए टीम के लिए अच्छे पिक रह जाते हैं, ये एक तो ये हो गए, ठीक है। तो अगर आपको ऑलराउंडर सेक्शन में से किसी और को उठाना है तो एक तो क्योरन पोलार्ड, एक डेवाल्ड ब्रेविस, ये दो अच्छी चॉइस आपके पास और बचती हैं। बॉलिंग सेक्शन में आते हैं दोस्तों, तो बॉलिंग सेक्शन में हर्षल पटेल अपनी टीम में रहेंगे, जसप्रीत बुमराह अपनी टीम में रहेंगे। टाइमल में थोड़े ठुकते हैं, लेकिन यार हर मैच में विकेट निकाल रहे हैं तो यार इनको भी अपनी टीम में रखना बनता है। अब बात आ जाती है कि और किसे रखें, तो मुरुगन अश्विन का आपके पास चॉइस है, मोहम्मद सिराज का आपके पास चॉइस है, डेविड विल्ले का आपके पास चॉइस है, बस ये अच्छी चॉइस तो ये तीन ही हैं, बाकी और नीचे से कोई भी नहीं है, ठीक है। तो इन तीनों में से अगर किसी को रखना चाहो तो रख सकते हो, इन तीनों की भी अभी रुक जाओ, बाद में बात करते हैं। पहले ये देखो यार, ये वाले जो आप प्लेयर्स देख रहे हो ये तो अपनी बेस्ट टीम में रहेंगे, ये सारे के सारे प्लेयर तो I think अपनी फाइनल टीम में भी मैं रखने वाला हूँ। अब बात आ जाती है कि आपको सेफ खेलना है या फिर रिस्की खेलना है। अगर सेफ खेलना है तो विराट कोहली और रोहित शर्मा को उठा लेना और यहाँ से विकेट कीपर सेक्शन से आके मान लो कि दिनेश कार्तिक को उठा लेना, यह आपका हो जाता है कॉम्बिनेशन नंबर वन। ध्यान से देखते जाना सारे कॉम्बिनेशन। दूसरे कॉम्बिनेशन में आपको क्या करना है, यहाँ से गए आए ने और आपने थोड़ा सा जो है रिस्क ले लिया, लेस से कि आपने मोहम्मद सिराज को उठा लिया या फिर डेविड विले को उठा लिया, ये हो जाता है आपका कॉम्बिनेशन नंबर टू। उसके अलावा आपको क्या करना है, यहाँ से इसको ड्रॉप करो, इसको उठाओ, कॉम्बिनेशन नंबर थ्री, ठीक है। ये कुछ कॉम्बिनेशन है, लेकिन स्मॉल लीग की अगर मैं बात करूँ तो इसको भी यहाँ से रहने दो और एक कॉम्बिनेशन आप ये जरूर ट्राई कर सकते हो, ठीक है। इनको यहाँ से पिक किया, इनको यहाँ से ड्रॉप किया, इनको यहाँ से पिक किया और यान को यहाँ से पिक किया, ठीक है। एक कॉम्बिनेशन आप ये वाला जरूर ट्राई कर सकते हो, ये बहुत सही है। आप फोर मेंबर्स अगर खेलते हो लीग तो उनमें आप ये वाला कॉम्बिनेशन ट्राई कर सकते हो। इसमें डेफिनेटली कोई ना कोई चेंजेस कर देंगे अपन अपने टॉस के बाद अपडेट्स के हिसाब से, लेकिन जो बेस कॉम्बिनेशन है वो कुछ आप इस तरीके का भी ट्राई कर सकते हो। दोस्तों बात करें अगर इस वीडियो की तो फिलहाल के लिए तो मैं जो है ये वाला अपना जो कॉम्बिनेशन है ये वाला फाइनल कर रहा हूँ, ये ये लो, ठीक है। ये वाला अपना जो कॉम्बिनेशन है ये वाला इस वीडियो के लिए मैं फाइनल कर रहा हूँ। अगर इसमें कोई भी चेंज होगा तो मैं आपके साथ अपने टेलीग्राम चैनल पर शेयर कर दूंगा फाइनल अपडेट के साथ, ठीक है। तो दोस्तों बात करें अगर हम कैप्टन और वाइस कैप्टन की इन्हीं ग्यारह खिलाड़ियों में, लेकिन उससे पहले आपने देखो अभी तक भी वीडियो को लाइक नहीं किया हो, वीडियो होने वाला खत्म, फटाफट से लाइक कर देना। फाइव थाउजेंड लाइक्स का लाइक टारगेट आपके लिए इस वीडियो पर मैंने रखा हुआ है। कैप्टन और वाइस कैप्टन की दोस्तों वैसे ज़्यादा कुछ खास चॉइस है अपने पास है नहीं। फाफ डु प्लेसी एक अच्छी चॉइस हो जाते हैं, ईशान किशन एक अच्छी चॉइस हो जाते हैं, सूर्य कुमार यादव हो जाते हैं, और अगर बड़े नाम आपको चाहिए तो विराट कोहली और रोहित शर्मा भी हैं, लेकिन इनके थोड़े प्लेयर बैटल हैं, इसलिए मैंने इनको ज़्यादा इंक्लूड नहीं किया, ठीक है। ग्लेन मैक्सवेल भी वैसे तो हैं, लेकिन इनके भी कुछ प्लेयर बैटल हैं। दोस्तों अपने पास इस मैच में कैप्टन वाइस कैप्टन की बहुत सारी चॉइसेस हैं, इसलिए लोग कंफ्यूज भी होंगे। और अभी के लिए तो देखो अपनी स्टेट्स के अकॉर्डिंग ये मैंने आपको player sorry captain vice captain की चॉइसेस बता दी हैं कुछ, ठीक है। अगर इनमें कोई भी चेंज होता है, चेंजेस क्या होंगे, या तो ये हो जाएंगे, ये हो जाएंगे, ये इंक्लूड हो जाएंगे, और जो भी चेंज होगा मैं आपके साथ टेलीग्राम चैनल पर शेयर कर दूंगा। इस वीडियो के लिए सिर्फ इतना ही दोस्तों, मैं मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा, अपना ध्यान रखिएगा।